आज एक विशेष लाइव यूपी उत्राखंड और पंजाब चाहे पहले पंजाब फिर यूपी फिर उत्राखंड या फिर पहले उत्राखंड फिर यूपी फिर पंजाब आप आगे ले दीजे नाम या पीछे ले दीजे और ये विशेष लाइव क्योंकि कुछ महत्वपून दिनों पे कुछ बात है आप लोगों से होनी चाहिए तो मैं आज के लाइव की सुरुवाद करता हूँ करुणा के सागर तथाकत गोतम बुद संथ स्रोमनी सद्गूर अविदास जी महाराज भगवान बालमिकी महाराज गुरु नानक देव संथ कभीर गुरु घासिदास जी समाजिक परिवर्तन के अगरदूत राश्पिता जोतिबा फूले छत्रपती साहुजी महाराज परियर रामस्वामी नाईकर परेलल यादव संथ गाड़ गेजी महाराज नाराज गुरु मा सावित्र भई फूले मा रमा भई मा वंतिका भई लोदी मा जलकारी भई मा फातिमा सेख मा उदादेव पासी और मा फूलन देवी इस समाजिक परिवरतन आर्थी मुक्ति के अंदोलन को आगे बढ़ाने वाले बावु जगदे परसाद कुश्वा, जन्ना एकपूर इठाकूर, मामना रामसुर वर्मा जी कोतवाल धन सिंग गूजर मातादीन वालमी की जी मानेवर दीना वाना वालमी की जी मेरे मेरे और मेरे जैसे लाखों लोगों को जबान देने वाले स्वाबिमान सम्मान की लडाई को धार देने वाले परम पूजने विश्वरतन डॉक्टर बावा साब अमबेड कर मेरे आदर्स मेरे गुरू राइंति गुरू मानेवर साब सरी काशिराम बाबू सरी काशिराम देश के लिए साहदत देने वाले सहीद भगत सिंग, सहीद उदम सिंग, सहीद करतार सिंग सराबबा हमें लड़ने का होस्ला देने वाले नायक भगवान बिर्सा मुंडा भीम आर्मी आजास समाज परड़िके के कारे करता हमारे पदादिकारी सातियो मुझे आज लाइव आने के पिछे एक विशेष उद्देश से था उद्देश से ये था कि इलेक्शन करीब आ रहा है और जब इलेक्शन करीब होगा तो माने और काशिराम साब ये कहा करते थे कि हमेशा तीन चीज़ से बचके रहना मनी, माफिया और मीडिया आप लोगों ने बहुत मैनत कियो लेकिन देश का जो मीडिया है जो अभी जिस तंत्र के कबजे में है जिसको हम अलग-अलग नाम से बुलाते भी है वो मीडिया आपको दिखाना बंद कर देगा आपकी बात नहीं करेगा वो मीडिया आपको मुकाबले में नहीं दिखाएगा वो मुकाबले में उनको दिखाएगा जो उनको पैसे देंगे या जिन से उनके रिष्टे होंगे तो हमें अपना मीडिया बनाना और मीडिया आज के समय में अगर मुझे आप से बात करनी हो आपको बात पहुचानी हो तो ये हमारा मीडिया है जिसको हम सोशल मीडिया कहते हैं जो विज्ञान की देन है और इस मीडिया के जरिए आज दुनिया में रहने वाले लाखो लोग मुझे सुन रहे है मैं धन्यवाद देता हूँ निसन सेवन्टी एट के लोगों का हमारे अदिविक्ता सेल का हमारे महिला मोर्चे का उसके अलावा मैं धन्यवाद देता हूँ उन सभी का जो इस अंदोलन में सक्किरिय रूप से भाग ले रहे हैं जो पर्तेक से पर्तेक रूप से जुड़े हुए है अब बड़े पहमाने पे हमारी बेहने हमारी माएं हमारे नोजवान साथ ही हमारी पर्टेक कारे करता हमारे मिशनरी लोग अब जुड़ चुके हैं मैं अपनी बात की सुरुबात करता हूँ तो मैंने जो आपको बताया कि हमारा मीडिया यह है जिसके जरिए वरतमान के हालातों पे अपनी बात आपसे रखूंगा कि साथियों कि देश के अंदर लोकतंत्र का परवारा है उत्तर प्रदेश में पंजाब में कि उत्राखंड में और अन्य एस्टेटों में विदान सभा का चुनाव कि इस विदान सभा के चुनाव में एक तरफ तमाम तरह के पैसे वाले साधन संपंदल है वही मानेवर काशिराम साब के सिधान्तों पे चलने वाला एक दल जो वंचितवर के लोग के अवाज उचाने के लिए और वंचितवर के लोग के सिदारे सुनिश्चित करने के लिए और सताए गए, तोड़े गए, ड्राए गए, दबाए गए, बहुजन समाज के लोग को इकठा करने के लिए निकला है मानुर काशिराम साब का जो नारा था बहुजन इता है, बहुजन सुखाए के नारे को आगे बढ़ाने के लिए निकला है बावा साब अमबेड करका जो सपना था सिक्सित्वनो संगठी तरह संगर्स करने की तरब जो निकला है उस नारे को नेके जो निकला है जो इस देश में डॉक्टर एपी जे अबदुलकलाम जैसी वज्ञानिक सोच को आगे बठाने के लिए निकला है उस दलकव भी चुनाओं में जाना है और जैसे मैंने का सब के पास तमाम तरह के बल हैं मीडिया है, माफिया है, मनी है और आजाज समाजपर्टी भीमारमी जो चुनाओं लड़ेगी वो बहुजन समाज के भरोसे लड़ेगी तो नोजवान साथियों, मेरे दो संदेश, दो से तिन संदेश आज आपको रहेंगे मेरा पहला संदेश है, कि एक नॉवंबर से लेके तीस नॉवंबर तक उत्तर प्रदेश, उत्तराखन पंजाब में नए वोटर्स बनाए जाएंगे, जो 18 साल की एज पार्च कर चुके हैं, उनके वोटर्स बनाए जाएंगे क्योंकि हमारे लोग ध्यानी नरखते जब चुनाव आता तब उनको याद आता है कि उनका वोटर कार्ड कहा है, वोटर लिस्टमन का नाम है या नहीं है लेकिन आजास समाजपाटी भीमारमी के लोग जो राइंतिक चेतना जागरू करने के लिए काम, लोग को तयार करने के लिए काम कर रहे हैं, जो राइंतिक चेतना जागरू करने के लिए जो है काम कर रहे हैं, उनको कमर कसनी हैं, जिस तरह से पिछले समय में आपने साइकल रेली चलाई बड़ी बड़ी रेलिया कराई उसी तरह से अब एक तारिख से 30 तारिख तक आपको अपने छेत्रों में जो 18 साल के आयू पार कर चुके हैं उन सात्यों को के वोटर कार्ड बनवाने उनकी वोट बनवानी दूतरा जो आप अपनी लिष्टे भी चेक कीजिए कि कुछ दल है जिनकी सरकार है उनके दुआरा हमारे बहुले छेत्रों में दली पिछले बर के लोग मैनोर्टी मुसल्मान सिख जैन बहुत पार्शी जो उनके विरोधी विचारदारा के लोग हैं उनके महले से बहुत स्था लोग के वोट कटवा दी गए होंगे आपको अब क्योंकि चुनाओं के समय जबाद में आदमी पता रगता है उनका तो वोट ही नहीं है परिवार के दो वोट नहीं है चार वोट कटे वे हैं अब आपको वोट मनवाना है नोजवान सातियों आपको वोट मनवाना है आपको घर से निकल के कागज इकटा करके अ में बहन और भाई प्रवेश कर चुके हैं उनको वोटर बनाना है वोट की वेलू समझाना है यह नोजवान वोटर जब पहली बार वोट डालने जाए तो बावा साब अंबेटकर की विचारधारा मानेवर काशिराम साब की विचारधारा की परटी को वोट करें उस अंदोलन को आगे बढ़ाने का काम करें यह मेरा पहला संदेश है और मुझे विश्वास है कि आप इस संदेश को कल से ही इस संदेश पर काम करना शुरू करेंगे और बड़े पहमाने पर जितने वोट बनेंगे आप सभी दलों से आगे बढ़के अपने लोगों के वोट बनवाने काम करेंगे बहुजन समाज के वोट बनवाने काम करेंगे मेरा दूसरा संदेश आपको, अपने संगठन का दृस्ति करण कीजिए, जो संगठन आपने बूत तका बनाया है पूरे उत्तर प्रदेश में, जहां कई नहीं बनाया है, उस संगठन को बनाया, और जहां बन चुका है, उनको सकिरिये कीजिए, हर बूत पे आपका वेक्दि होना चाहिए आपका बूत मजबूत होगा जो बूत जीतेगा वो चुनाओ जीतेगा आप मीडिया के ब्रोशे मत रहिए आप अपनी मेहनत के ब्रोशे रहिए अपने अंदोलन के ब्रोशे रहिए यह तमाम दल आके चुनाओं से पहले तमाम वादे करते हैं लेकिन क्यान की क प्रक्षा कराएंगे बताओ कुछ हुआ और फिर वही दल आपके बीच में आजाएंगे और कहेंगे हम यह करेंगे चुनाओं के बाद वह आपकी गली में दिखाई देंगे तो दूत्रा काम यह है कि अपने संगठन को दुरूस्त कीजिए जिस काम के लिए आ पिछले 5 साल से लगे हैं उस काम को आगे बढ़ाने का समय आ गया नोजवान सात्यों लोग के लिए चुनाओं ही मातर राजितिक दल होने का कारण है लेकिन हमारे लिए कारण है कि हम बाउजन समाज के लोग के अंदर साशक बनने की इच्छा को ताकत दर बनाएं काशे नाम साब कहा दूत्रों के महलों से इच्छी होती है अपने जोपड़ी अपने पार्टी, अपने दल, अपने संगठन को मजबूत बनाएं क्योंकि ये लोकतंत्र है यहां सत्ता के साथ विपक्स की भूमिका है हमने अभी भी सत्ता में ना होते हुए विपक्स सकिरिये वकिस विपक्स बनके सरकार को तानासाई करने से रोका है तो इसलिए दूसरा मेरा संदेश है कि आप लोग संगठन को दुरूस्त कीजिए पंजाब में भी आप सुनिश्चित कीजिए जो लोग आप से जुड़ना चाहते हैं असन से चुड़ जाएं आप वॉल पेंटिंग कराके अपनी पर्टी की नीती अपनी पर्टी के सिधान अपनी पर्टी के नारों को आप जंता तक पहुचाने का काम कीजिए तो मेरा दूसरा सिंदेशी है कि सस्ते साधनों पर किस तरह से अपने अंदोलन को आगर बठाना इसका ध्यान रखते वे आप लोग बड़े पहमाने पर पहला काम वोटर बनाने का दूसरा संगठन को दुरूस्त करने का क्योंकि जब इलक्षन आएगा तो लोग आपकी व बहुजन समाज के लोगी वोट को अपने पाले में लाने के लिए उनकी वोट को छिनने के लिए यह तरह की वोटों की खरीदारी है कि कि आपकी वोट किस तरह से आपकी वोट का मुले लगा जा रहा है बिजली पानी और तमाम तरह की चीज़े तो मैं समझता हूं कि हमें त्यार होना अपने पैरों पर खड़ा होना है क्या बहुजन समाज तो पिछली बार बिच्छडे वर्ग के लोग से बड़े बादे भाति जनता पट नहीं किया तक आज क्या हुआ मेरी बेहने मेरे भाई में हमने के लिए लड़े वी थे वह तेज तार्ग में दुबारा अंदोलन करें हमारा समर्थन रहेगा लेकिन मैं आप से पूछना चाहता हूं क्यों नहीं सुनी सरकार ने जायज मांग यह सत्ता का दुरुपयोग भार जनता पर्टी के लोग कर रहे वह जन विचार धराक पर अगर कोई पांटी काम कर रही है मानेवर काशिराम साभ जो हमें बनाना चाहते थी शाशक वर्ग करेंग जो लोग पामान नहीं होता है उनकी जमीन नहीं दबाई जाते हैं उनके घंड नहीं जला है तो उनका भाईशकार नहीं होता है जो शाशक वर्ग होता है और आप देख लिए इस देश में जो शाशक वर्ग है आप रोज सुनते हैं मुझे कहना नहीं चाहिए मगर मेरी पीड़ा है कि आप देख लिए किन के लिए ख़बारों रो चपता किस समाज के बहन बेटे और महिलाओं के बारे में चपता कि आज उनके साथ रेप हुआ हत्याय हुई तो इसका मतलब आज भी हम साशक समाज नहीं बन पाएं इसलिए मेरा दूसर संदेश आपको ये है और मेरा तीसर संदेश ही है आपसे कि समय आ गया है साथियो कमर कसी है अब चंचेकर आजाद आपका भाई अब तक आपके साथ ख़़ाओ के वो नियाए के लिए लड़ना चाहता है और नयाग लड़ रहा था अब वो नियाएद देने वाला बनना चाहता है आपके सह्योग से मैं किसी के तलवे पैर छूके किसी के आगे पीट जुखाके आपके स्वाविमान समान का समझोता करके नहीं काम करूँगा मैं तो आपको स्वाविमानी समाज बनाना चाहता हूँ इसलिए मैं आपकी ताकत से क्योंकि काशिराम साहब कहते है जिसका वोट होगा उसका राज होगा बावा साहब ने भी कहा उन्होंने का वोट का अधिकार मैंने बिखने के लिए नहीं दिया है वोट का अधिकार मैंने आपको गुलामी से मुक्ति के लिए हम बावजन महापुर्सों के जो बच्चे है वो स्वाविमानी लोग हैं इमानदार लोग हैं संगरसिल लोग है वो अपने हक अधिकार के लिए लड़ना चाहते हैं और मैं आप इतने बड़े पैमाने जुड़े मैं आपसे ये भी बता दूँ कि साथियों ये अंदोलन तो पीडियो दर पीडियो चलता रहेगा ये अंदोलन इसलिए अभी सफल होने वाला नहीं है इसको समय लगेगा मैंने अभी मुझसे पूशा गया मीडिया दुआरा कि भाई आप अगर गटबंदन करना चाहेंगे तो किस के साथ जाएंगे तो मैंने कहा कि मैं बेंजी के साथ जाना पसंद करूँगा उसके बीचे एक कारण है मैं आपके बीच में बता देता हूँ आप सुन लिजे और अपने आप फैंसला लिजे उसका कारण ये है मेरे बहुजन समाज के लोगो कि मेरे लिए समाज सर्वपरी है मैं समाज से हूँ मेरे लिए समाज ही सर्वपरी है मैंने अपना जीवन समाज के लिए समर्पित किया है B.M. R.M. आजा समाज पट्टे के लोग बहुजन समाज की रक्षा के लिए उनके अधिकार रक्षा के लिए उनके सौनवान सम्मान के लिए लड़ते हैं मैंने अपने साथियों से बात की और हमने टै किया कि हम जाएंगे उनके साथ अगर गटबंदन की बात आई तो सबसे पहले उनके साथ प्रयास करें क्योंकि मैं बहुजन समाज के लोगों में एकता चाहता हूँ आप जानते हैं पिछले पांस साल में कोई ऐसे जगा नहीं जहां मांदोलन के लिए नहीं गए जेल काटी, मुकदमे जहले, लाटिया खाई आप जानते हैं क्या क्या नहीं सहा साथियो मुझे कल समाज के बीच रहना है मुझे समाज पूछेगा कि चंशेकर आपने परियास क्यों नहीं किया एक जुट होने का मैंने आपके सामने रखी यह बात कि मैंने परियास के हजारों गालिया खाके अपमानित के लवक करवा के खुद को अजेंट और पता नहीं क्या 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 नहीं कह गया विरुद्य दुवारा मेरे परियार को गालियास क्या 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 नहीं मुझे अपमानित क्या गया और एक काम मैंने ऐसा नहीं किया जिसमें समाज अपमानित हो जाए एक काम नहीं किया हमने ऐसा तमाम बुराईया अरोप सैके लाठिया खाके जेल जाके मुकद में जेल के भी कभी आपके स्वाइबान सम्मान कर समझोता नहीं किया कभी जुकना नहीं सिखा तो क्योंकि मैं इसलिए चाहता हूं कि बहुजन समाज के लोगों में एकटा बनी रहे क्योंकि आने वाले 5 साल अगर बहुजन समाज के लोग शत्ता में नहीं आए तो बेहनजी तो घर से नहीं निकलेंगी वो तो अपने महल में रहेंगी पांस साल मुझे अपने लोगों की लासे उठानी पड़ेंगे अपने हातों में इन हातों में अपने बेहनों की हाते उठाके मैं उनके लिए न्याय की भीक मांगता फिरूँगा लड़ता फिरूँगा जालिम सरकार से टकराता फिरूँगा मेरे लिए मेरा व्यक्तिकत हित मेरा स्वाविमान कोई माई नहीं रखता जब बाबा साम अम्बेडकर से पूछा गया कि डॉक्टर अम्बेडकर आप में और देश के हित में टकरा होगा तो आप क्या करेंगा बाबा साहम ने कहा मैं उनको अपना गुरू मानता हूँ कि जिस दिन देश के हित में और मेरे व्यक्तिकत हित में टकरा होगा मैं देश की तरफ खड़ा रहूँगा लेकिन जिस दिन देश हित में और मेरे समाज के हित में टकरा होगा तो मैं अपने समाज की तरफ खड़ा रहूँगा मैं इसलिए इतनी गालिया खाने के बाद मानित होने के बाद एक स्वावी मानिविक्ती जिसने जो सरकार्स किया कि नहीं जुका, 16-16 में जेल काटी, हम पर आरोप लगाने माले अपने बच्चे को 10 दिन के लिए जेल भेज के देखा, एसास हो जाएगा, हमारे लोगों ने भ सब लोगों ने क्या क्या नहीं सहा, 16-16 में जेल काटी, लेकिन उस नहीं कहा कभी समाज के बीच में, और परियास किया हमेशा एक जुटता का, कहना असान है, आप हमारे जगा खुद को रख के देखे और इस दर्द को महसूस कीजे, मैंने इसलिए अपील की, कि ये समाज एक जुट रहे, क्योंकि मुझे समाज के बीच जाना कला मुझ से पूछोगे, कि आपने एक जुट करने का परियास क्यों नहीं किया, तो मैं सच्चा हूँ, इमानदार हूँ, इसलिए मैंने परियास किया, इतनी अपमानित होने के बाद, मेरे लिए मेरा वेक्तिकत अपम सम्मान और वो अंदोलन जिसको बावसाम बेड़कर, मैंने और काशे नाम साब और उनके सयोगियों अपने खून पर सीने सीचा, वो अंदोलन इंपोटेंट है, इसलिए, इसलिए मैंने पहल की, क्योंकि मुझे मैंने कहा ना, आज भी देख लिए पिछले पांस साल से जिए इसलिए क्योंकि नियाए की लड़ाइ लड़ते वे इस सरकार के सामने घुट्टे नहीं देखते हैं, नियाए की लड़ाय लड़ते हैं, और कोई दिन नहीं जाता जाँ भी आरमी के लोग ना लड़ते हूं, अभी केरल में हमारे प्रदेश्दर को उठा लिया गया एक बहन के नियाई की लड़ाई लड़ रहे हैं वहाँ हूँ इसलिए आप हम पे आरोब लगाई हैं हमें अप्पानित कीजिए बुरा कहिए लेकिन एक दिन हमारा जीवन जी के देखिए आपको ऐसास हो जाएगा मैंने इसलिए पहल की क्योंकि मेरे लिए समाज परिवार है मुझे समाज के बीच रहना मैं महलों में जाके नहीं चिप सकता समाज मुझे से जवाब माएंगा तो मैं समाज के बीच ख़़ा रहा हूँगा कल समाज मुझे से ना कहे कि आपने पहल क्यों नहीं की इसलिए मैंने क्या लेकिन ऐसा नहीं कि मैं लड़ना नहीं जानता हूँ ऐसा नहीं कि भीम आररभी में अजात समाज पारटिकल के विए लो, गुंगे पह रहे हैं अगर आप भीम आर७ी आर्मी को अजंट कहते हैं, तो आप पूरे बौजन समाज को नोजवानों को गाली देते हैं सुबह साम दिन हजारों लोग ऐसे हैं जिनोंने जेल की सलाकों के पिछे जो है अपनी राते गुजा रही है और मैं जो कुछ हूँ मैं भीमार्मी की वज़े से हूँ अपने ग्रैबरों अपने गुर्वों की वज़े से हूँ आजा समाज पार्टी के वेशे हूं, मैं किसी नेता के वेशे कुछ नहीं हूं, मुझे किसी ने कुछ नहीं बनाया है, मुझे कर कुछ दिया है, मुझे कुछ बनाया है, तो बहुजन समाज के लोगों ने और भीम आर्मी के लोगों ने इसलिए मैं चाहता हूं कि एक जुटता बड़ी रहे और अगर वो नहीं चाहते एक जुटता बनाना तो कोई बार नहीं भीमार्मी अपने दम से है तमाम विरोध के बाद, तमाम आरोपव को जहिलने के बाद भीमार्मी ने इस देश ने दुनिया में अपना डंका बजवाया है टाइम स्मेक जीन में अपना डंका बजवाया है ये है भीमार्मी भीमार्मी के लोग स्वाबी मानी है भीमार्मी के लोग समाज को जोडने का काम करते है भीमार्मी के लोग भायचारा बनाते हैं और आजास समाज पर्टी के लोग हजारों साल से जो गुलामी आपके उपर थोकदी उसको काटने के लिए आए जब आप सही दे आजा मुधम सिंग जी का इतियास पड़ोगे तो आपको पता लएगा कि उन्होंने लंडन में आजास समाज पर्टी बनाई जब आप उनका इतियास पड़ोगे ऐसे नहीं रखा गया आजास समाज पर्टी नाम उन्होंने आजास पर्टी बनाई और वो थे जिन्होंने 21 साल बाद इस देश के अपमान का बदला लिया उनको हम लोग अपना अदर्स मानते है हम सहीद आजम भगस सिंग को अपना अदर्स मानते है चंशेख राजाद को अपना अदर्स मानते है बावा साब अंबेटकर को अपना अदर्स मानते है जिन्होंने इस देश से गुलामी के विरोध में अपने प्राणों का बलिदान दिया हमाने वरकाशी राम साथ को नेता मानते जिन्होंने अपने अपने परिवार के लिए एक बार नहीं सोचा एक रुपए के संपत्ति नहीं बनाई अरे अपना पूरा जीवन निचावर कर दिया और कल इस करज को उतार दें कि नहीं नहीं दिया। है कि एक यह पूछा का था बावन सोजिय इसके रिशूर पर्षार के पूत्र जिन जिन वाबास ओमेढक्र के जाने जन्होंने वाबास उंबैड़कर को जनौत पूरे देश को आपके एं उनको उस वहबर को उसके विचारधारा को भुला दिया गया बहुजन इताए बहुजन सुखाए जो बहुजन की बात करेगा वो देश पर राज करेगा वो दिल्ली पर राज करेगा अगर मैं भी सब के चेहनों में पढ़के उनसे पूछा गया कि वह आप जो है यह बहुजन की बात क्यों कर सब की बात नहीं कर रहे हैं उन्होंने का हम परिवर्तन चाहते हैं हम परिवर्तन चाहते हैं सत्ता को माद्य मना के व्यवस्था परिवर्तन चाहते हैं हजारों साल से जो उर्द्वार्दर खड़ी व्यवस्था जाती व्यवस् उसे जाती में मरेगा उन्होंने का कुछ लोग जो उच्छी जाती के लोग अब खुद को मानते तथा करती वो इस वेवर्ष्था को परिवर्थन को परदास नहीं करेंगे वो इसको यह था इस्तिती रखना चाहेंगे वो चाहेंगे कि एक आदमी कितना भी बुद्धी जीवी की हो नहीं हो लेकिन जाती के वेशे अपमानित होता रहे इसलिए मैं काशे नाम साब को समझ पाया और मैंने उनके अंदोलन को चुना अब मैं आप से पील करना अपने पैरों पे खड़े हो जाईए अपनी किस्मत, अपना भग्य, अपने भविस्य का फैसला खुद कीजिए अपने आने वाली पीडियों के बारे में सोचे रोज इंकाउंटर हो रहे है रोज हत्यावरी, रोज निर्दोस लोगों जेल भेजा आ रहा है कौन लड़ रहा है लड़ाई भीमार में के लावा, बताइए पूरे देश में आप बता देजे चाया उड़ीसा हो, जहारखंड हो, असाम हो, बिहार हो, मद्यपरदेश हो राइस्थान हो, यूपी हो, पंजाब हो, हर्याना हो, उत्राखंड हो पताओ कौन लड़ रहा है, दिल्ली हो कौन लड़ रहा है सबसे पहले आप जाके लड़ते हैं, तब लोग उसके पीछे-पीछे पैरेदारी करने आते हैं, दिखाने आते हैं, कि भई हम भी हैं तो मैरे, मैंने जो संदेश आपको दिया साथी हो ये मेरी, ये मेरा समाज के परति समर्पन है मैं स्वाबी माने वेक्ती हूँ लेकिन ये मेरा समाज के परति समर्पन है कि मैं तमाम तरह के अपमान साहके भी एकता चाहता हूँ बाकि कमजोर नहीं है, बावज साब को मानने वाले गुरु हैं हमारे पस, मान्ने बर्वर्शाब से, काशी राम, कमजोर नहीं है, अवरसर मिलने दिजे, इस देश की राजनीती को बदल कर दिखाएंगे, बावो साम बेटकर, मान्ने बर्वर्वर्शาब का सपना पूरा करके दिखाएंगे, अपने गुरु और महापुर्सों का जो सपना दास को पूरा करके दिखाएंगे है आप इत्यार उठा के दिखिए ना जब हमें अवसर मिला है बावु जगजी में राम के रूप में तो सबसे ज़्यादा नोकरी देने काम आर्थे गुरुप से ताकदर बनाने काम हमारे महापुर्सों ने किया है इसलिए मैं आप से कह रहा हूँ हमें सिर्फ अवसर की तलास है और वो अवसर आप देंगे जब वो अवसर आप मुझे देंगे आगे बढ़ने का फिर आप देखना अभी तो आपने मुझे नियाए मांगने वाला चंसेकर देखा लड़ने वाला चंसेकर देखा एक बार कानून बनाने वाला चंसेकर आजा समाज पर्टी बना के देखिए एक बार नियाए देने वाला चंसेकर बना के देखिए अगर अन्याए हो जाए और न्याए करने वाला चैन्स हो जाए तब आप मुसे सवाल करें अभी तो मैं आपके बीच खड़ा हूँ आप जैसा हूँ आपसे कह रहा हूँ कि आईए मिलके लड़ते हैं और करते हैं फैसला कि हम या गुलाम रहेंगे या हम साचक बनेंगे अभी तो मैं आपसे कह रहा हूँ तयार कर रहा हूँ बहुजन समाज के लोग अपना होसला खो बैटे हैं मैं तो उनसे भी कह रहा था किसान भाईयों से कि दो हमारा साथ और देंगे हम आपके करने का दाम MSP की गारंटी आपको आओ आओ आप हमारे साथ मैंने तो नोजवाने को भी का जो उनस्तार सिक्सक भरती मैठे अरे तुम मांगने वाले बन रहे हो नोजवान हाथ फैला रहे हो मैं आपको देने वाला बनाना चाहता हूँ कि नोजवान दे रोजगार इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ बेहनों को मैं कहना चाहता हूँ बेहनों अब सर दे के देखो अगर रात को परियर रावन स्वामी नाईकर कहते थे कि रात को बारा बज़े अगर एक महिला कुछ मिल तक अकेली ना घूम के आए तो क्या बदला हुआ अगर सुरक्ष्चा का महौल ना दे पाए तब कहना अभी तो आपने लटने वाला चंशेकर देखा आपने लटने वाली भीमारमी आजार समाज पार्टी देखी भीमारमी के नोजवान तयार हैं कमर कश चुके हैं भी मारमी के लोग आजाज समाज पार्टी के लोग मन बना चुके हैं वो किसी गुलाम चम्चे के ब्रोशे नहीं रहना चाहते वो दिखावी नेताओं के ब्रोशे नहीं रहना चाहते वो तो कुछ करके दिखाना चाहते हैं गजब की बात तो देखिए देश की सीमा की स्रक्सा के लिए आपको नोजवान चाहिए, बॉर्डर पे आपको नोजवान चाहिए और देश में परिवर्तन के अन्दोलन को आगे बढ़ाने के लिए आपको उन निकम्मय नित्व को ब्रोसे हैं, जिनको अवसर मिलने के बाद उन lowered नहीं किया मैं मुस्लिम भाईयों से भी कहना चाहता हूँ आप आज भी डर के साहे में हैं क्योंकि इसलिए क्योंकि आप अपनी वोट की वेलू नहीं समझें आप अभी अपनी वोट की वेलू नहीं समझें आप डर के साहे में आपको रोज सफाई देनी पड़ते आप इस देश में जो है, इस देश के प्रतिश्य समर्पित है, एक बार मुसलमान से लग हटके, अपनी वोट को के हमेद समत्य वोट देके देखिए, एक बार आजाज समाज पार्टी के साथ जुड़के, अपनी वोट का सही परियोग करके देखिए, वह आपको बराबर की इसे दारी मिलें हमने तो अपनी पार्टिक कॉंस्ट्यूशन में पिछले वर के लोगों से कहना चाहता हूं जो पिछले वर के नोजवान हैं अभी तक जो आरक्षन आपको 27 प्रिशन पहले तो आपको यह भी तै करना पड़ेगा कि आपके अधिकार कौन छीन रहा है और अधिकार हो को जब छीन जाएगा आपके आपके तरक्या रास्ता क्या बचेगा हम भारते सविधान की रक्षा किने निकले हैं उसकी रक्षा करके रहेंगे और इसके लिए हमें दुनिया की कोई त जिन दाओं इसकी सुरक्षा करना भी मार्मी सविधान का सुरक्षा दल है कि आपको यारोप लगाएं कि कोई जूट फैलाएं कि तमाम तरह की बाते करें अगर आप में दम है तो भी मार्मी के जीवन को जीके देखिए मैं सलाम करता हूं करांतिकारी नीला सलाम करता हूं जयभीम करता हूं भीम आरमी के नोजवान साथियों को और ऑज्जास समाज के कारे करताओं को और समाज पर्टी के सभी नेताओं को बहुझन समाज को जयभीम जय भारत जय सभीधान अभी तक आपने अमीरों को देखा है यह लोग तंत्र है अब गरीबों को अपनी तक्तिर का फैसला खुद करने के लिए इ обяз़ुट होना पड़ेगा बावसाब किस नारे को सिक्षित वनो संगठी द्रव संगर्स को समझना पड़ेगा और करना पड़ेगा और वोट की वेलू समझनी पड़ेगी वोट आपके कल का फैसला करेगा आजास समाजपाट्टे को ताकत देने का मतलब है अपने रास्ते खुद चुनना फील पावर सक्ती, सक्ती को ताकत को महसूस करना और ताकत और बनना नियाए लेना और नियाए करना महिलाओ के लिए स्ट्रक्षा और अधिकार धन्यवाद